आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोटो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत वीडियो सिलीशन पाओ, अभी राउनोड करें हलो बच्चो, हमें इस प्रशन में दिया गया है, दिखाओ कि अंग्रेजी बनवाला में नीचे दिये गए कुछ अक्षर के समिती अक्षव पड़ी रेखा है, B, C, D, E, H, I, O, X, हम यहाँ से B को बनाते हैं, तो यह हो गया B, अब यहाँ से अगर हम इसकी सिमेट्रिक बनाएं, तो सिमेट्रिक अगर हम यहाँ से ऐसे, यह हमारी सिमेट्रिक पड़ी रेखा है, यह सिमेट्रिक यह जो इसके साप एक्ष अगर हम सिमेट्रिक देखा है, तो यह दोनों तरफ उपर भी और नीचे भी यह सिमेट्रिक बन रही है, तो यह इस X अक्ष के एलोंग यह पड़ी रेखा के, पहले हम B की सम्मिती देखते हैं, यह B हो गया, तो हम यहाँ पर एक पड़ी हुई रेखा थीचते हैं, तो हम देख रहा हैं कि उपर भी और नीचे भी बिलकुल समान फिगर बन रही है, यह B और यह नीचे का भी बिलकुल समान है, तो इसका मतलब यह हुआ, कि जो सम्मिती बन रही है, यह पड़ी हुई रेखा के सापेक्ष है, सी को अगर हम यहां से एक पड़ीवी रेखा से काटते हैं तो यह दौनों जो चित्र हैं वो बिल्कुल सम्मित बना रहे हैं क्योंकि उपर भी सेम है और नीचे भी नीचे भी बिल्कुल समान है यह समान आत्रती उपर और नीचे बनु रही है यह हमें डी दिया हुआ है कि को हम अगर एक पड़ी हुई रेखा लेते हैं तो हम देखते हैं कि उपर का भाग और नीचे का भाग बिल्कुल समान है तो यह इस रेखा के पड़ी हुई रेखा के सम्मिती है कि देखें हम अगर हम यहां से पड़ी हुई रेखा को लेते हैं तो यहां से भी उपर का भाग और नीचे का भाग बिल्कुल समान है तो हम यह पता चल रहा है यहां से यह जो पड़ी हुई रेखा है यह इसको सम्मिती बना रही है अगर हम यहां से एच देखते हैं तो यहां से अगर यह हम पड़ी हुई रेखा बनाते हैं तो यहां से उपर का भाग और नीचे का भाग सेम है वह दिखका है। समान है तो इसका मतलब यह हुऊ लिए आ कि यहाँ जी को um कट मां रहा है। और यहां से हम देखें यहां से भी उपर और नीचे का दोनों का भाग सम्मिती बना रहा है अगर हम X देखते हैं X में भी उपर का भाग और नीचे का भाग सम्मिती बना रहा है तो यह अंग्रेजी में B C D E H I X O और X पड़ी हुई अग्छ पड़ी रेखा के वो सम्मिती बना रहा है अन्यवाद